Hello friends, welcome back to my knitting channel, जिसकी आज की वीडियो में हम डबल कलर का एक डिज़ाइन बनाना सीखेंगे। दो रंग का ये डिज़ाइन है। देखिए, इसके लिए हमने यहाँ पर वाइट कलर से फंदे डाल लिए हैं। फंदे हमें लेने हैं थ्री के मल्टीपल में प्लस टू, थ्री के मल्टीपल में हमारा ये डिज़ाइन चलेगा और दो फंदे हमने एजेस के लिए लिए हैं। तो चलिए इस डिज़ाइन को बनाना हम शुरू करते हैं। हम अपने डिज़ाइन की राइट साइड में हैं और यहाँ से सारे फंदों को हमें सीधा बुनना है। फर्स्ट रो के लिए सारे फंदों को हम सीधा बुनेंगे। ये देखिए, फर्स्ट रो हमारी कंप्लीट हो गई। अब हम आ गए हैं रॉन्ग साइड में। रॉन्ग साइड में सभी फंदों को हम उल्टा बुनेंगे और इसी तरह से सीधा उल्टा बुनते हुए हम चार सलाइयाँ बनाएँगे। यहाँ पर राइट साइड से सीधा बुनेंगे, रॉन्ग साइड से उल्टा बुनेंगे। तो देखिए, चार सलाइयाँ हम यहाँ पर बना रहे हैं। अभी हम सेकंड सिलाई में हैं। ये देखिए, पहली दो सलाइयाँ हमने बना ली। चलिए दो सलाइयाँ और बना लेते हैं। ये देखिए, यहाँ पर हमने चार सलाइयाँ बना ली हैं वाइट कलर के साथ सीधा उल्टा बुनते हुए, और हमने अपने सेकंड कलर यानी ग्रीन कलर को भी ज्वाइन कर लिया है। अब अगली सिलाई हम ग्रीन कलर से बनाएंगे। तो देखिए कैसे बनानी है हमें। पहला फंदा, ये हमारा एजेस का स्टिच है, इसको तो हम सीधा ही बुन लेंगे। ये देखिए, इसको हमने सीधा बुना। अब देखिए क्या करना है हमें, दो फंदे छोड़कर, देखिए पहला फंदा छोड़ेंगे, दूसरा फंदा छोड़ेंगे, तीसरे फंदे के नीचे जाएंगे। ये देखिए तीसरा फंदा हमारा है, इसके नीचे से देखेंगे, देखिए एक छेद हमारा दिख रहा है, दूसरा, ये तीसरा, और इसके नीचे एक और, चौथा छेद में से सिलाई को एंटर करेंगे। देखिए इस तरह से हमने एंटर किया। एक नया फंदा बनाएंगे, एक लूज लूप बनाएंगे यहाँ पर हम। ये देखिए एक लूज लूप हमने बनाया, धागा आगे करेंगे, फिर से इसी छेद में से जहां से हमने फर्स्ट लूप बनाया है एक बार फिर से सिलाई को एंटर करेंगे, फिर से एक नया लूज लूप बनाएंगे।
ये देखिए इस तरह से हमने दो लूप बनाए, फिर से धागा आगे करेंगे। एक बार फिर से यही छेद में से, इसी छेद में से, सेम छेद में से हमें एंटर करना है। फिर से एक लूज लूप बनाएँगे। तो ये देखिए तीन लूप हमने बना लिए। इसके बाद फिर से धागा आगे करेंगे और इन तीनों फंदों को एक एक करके बुन लेंगे। अब हम सीधा बुनेंगे तीनों फंदों को। ये देखिए एक, दो और तीन। इस तरह से देखिए हमने बनाना है सारे फंदों को। चलिए फिर से रिपीट करते हैं। तो देखिए तीसरे फंदे के हम नीचे जाएँगे। ये देखिए थर्ड फंदा हमारा, इसके नीचे जाएँगे। चौथे छेद में हमें जाना है, तो आप छेद गिनेंगे। देखिए ऊपर से वन टू थ्री फोर आपको छेद दिखाई दे रहे हैं। चौथे छेद में हम जाएँगे, सिलाई को एंटर किया, एक लूज लूप बनाएँगे। देखिए इस तरह से एक लूज लूप बनाया हमने, धागा आगे करेंगे, फिर से सेम छेद में से देखिए सिलाई को फिर से उसी छेद में से एंटर करेंगे और फिर से एक लूज लूप बनाएँगे। देखिए इस तरह से फिर से धागा आगे करेंगे, फिर से इसी छेद में से सिलाई को एंटर करेंगे और एक और लूज लूप बनाएँगे। तो देखिए तीन लूज लूप बनाने हैं हमें। दो बार हमने धागा आगे किया तो इस तरह से पांच फंदे हमारी सिलाई पर हो जाएंगे। फिर से धागा आगे करेंगे और अब तीनों फंदों को सीधा बुन लेंगे। तो ये देखिए इस तरह से हमारा डिजाइन दिखाई देना शुरू हो गया है। चलिए फिर से इसी को रिपीट करते हैं। देखिए एक लूज लूप बनाया, धागा आगे, ये दूसरा लूप बनाया, फिर से धागा आगे करेंगे, ये तीसरा लूप बनाया, फिर से धागा आगे करेंगे। अब तीनों फंदों को सीधा बुन लेंगे। चलिए इसी तरह से हम अपनी पहली सिलाई को कंप्लीट कर लेते हैं इसको। देखिए तीनों फंदे हमने बना लिए, अब धागा आगे करेंगे और तीनों फंदों को सीधा बुन लेंगे। अब देखिए लास्ट फंदा हमारा एजेस का स्टिच, इसको भी सीधा बुन लेंगे। अब देखिए ग्रीन कलर के साथ हमारी फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई है और वैसे हमारी फिफ्थ रो कंप्लीट हो गई है डिजाइन की। तो आ जाते हैं रॉन्ग साइड में रो सिक्स के लिए। रॉन्ग साइड रो सिक्स देखिए हमें कैसे बनानी है। पहला फंदा ये एजेस का स्टिच, इसको उल्टा बुनेंगे।
देखिए एक फंदा हमने उल्टा बुना। अब इसके बाद जो हमने तीन फंदे सीधे उल्टे सीधे बुने थे, इनमें से दो को उल्टा बुनेंगे। देखिए वन और टू, दो फंदों को उल्टा बुनने के बाद तीसरे फंदे के साथ हम इन सभी फंदों को लेंगे सिलाई पर। जो छह लूज लूप हमारे सिलाई पर हैं, पाँच तो हमने नीचे से बनाए थे और एक छठा हमने धागा आगे से किया था, इन सबको ले लेंगे देखिए इस तरह से और सबको एक साथ उल्टा बुन लेंगे। ये देखिए इस तरह से सिलाई से सबको छोड़ देंगे तो ये हमारा डिजाइन इस तरह से बन जाएगा। अब दो फंदे उल्टे बुनेंगे, एक दो, तीन में से देखिए दो फंदे हमने उल्टे बुने और तीसरे फंदे के साथ इन सभी धागों को लेंगे। ये देखिए इस तरह से सबको उल्टा बुन लेंगे। देखिए इस तरह फिर से दो फंदे बुनेंगे और तीसरे फंदे के साथ सारे धागे ले लेंगे हम सिलाई पर और सबको एक साथ हम उल्टा बुन लेंगे। देखिए इसी तरह से हम अपनी रॉन्ग साइड की सिलाई को कंप्लीट करेंगे। ये देखिए लास्ट फंदा हमारी सिलाई पर बच गया, एजिस का स्टिच, इसको हम उल्टा बुन लेंगे। अब देखिए रॉन्ग साइड की ये रो हमारी कंप्लीट हो गई है इस तरीके से। अब हमें चार सिलाइयाँ ग्रीन कलर से बनानी है सीधी उल्टी, जिस तरह से हमने व्हाइट कलर से बनाई थी उसी तरह से अब हम ग्रीन कलर से बनाएँगे चार सिलाइयाँ, जिसमें राइट साइड से हम सीधा बुनेंगे, रॉन्ग साइड से उल्टा बुनेंगे। तो देखिए ये पहली सिलाई हम बना रहे हैं।
ये देखिए, चार में से पहली सिलाई हमने बना ली। अब रॉन्ग साइड में आ जाते हैं। इसमें हम सभी फंदों को उल्टा बुनेंगे। देखिए, चार सिलाइयाँ हमने यहाँ पर सीधा उल्टा बुनते हुए बना ली हैं। अब हम आ गए हैं अपने इलेवेंथ रो में, जिसमें हम व्हाइट कलर का यूज़ करेंगे। व्हाइट कलर का यूज़ करते हुए पहला फंदा हम सीधा बुनेंगे। ये देखिए, एक फंदा हमने सीधा बुना। अब हमें वही करना है जैसे हमने ग्रीन कलर से डिज़ाइन बनाया था, उसी तरह से अब हम व्हाइट कलर से बनाएँगे। देखिए, तीसरे फंदे के नीचे जाएँगे, थर्ड फंदे के नीचे, ये देखिए तीसरा फंदा, इसके नीचे जाएँगे, वन टू थ्री फोर, चौथे छेद में से एंटर करेंगे, एक नया लूज लूप बनाएँगे। ये देखिए एक लूप बनाया, धागा आगे करेंगे, फिर से सेम छेद में से, उसी छेद में से हमें एंटर करना है सिलाई को और एक नया लूप फिर से बनाना है। देखिए दो लूप बन गए, धागा आगे करेंगे, फिर से एक लूप बनाएँगे। ये देखिए तीन लूप बन गए। तीन लूप बनाए और दो बार धागा आगे किया तो इस तरह से पांच फंदे हमारे सिलाई पर हो गए। अब ये धागा हम फिर से आगे करेंगे तो ये छठा फंदा भी हो गया। अब तीन फंदे हम सीधे बुनेंगे। ये देखिए इस तरह से ये पहला डिजाइन हमारा बनकर तैयार हो गया है। सारे डिजाइन हम इसी तरह से बना लेंगे। तो चलिए इनको बनाते हैं हम। ये देखिए सारे डिजाइन हमने इस तरह से बना लिए हैं। अब हम आ गए हैं रॉन्ग साइड में। रॉन्ग साइड रो ट्वेल्व है ये। रॉन्ग साइड में पहले की तरह ही हम बनाएँगे। ये एजेस का स्टिच, इसको उल्टा बुनेंगे। ये देखिए ये फंदा हमने उल्टा बुना। अब दो फंदे और बुनेंगे उल्टे। ये दो फंदे उल्टे बुनने के बाद जब तीसरा फंदा आएगा तो तीसरे फंदे के साथ इन सारे धागों को जो हमने लूज लूप बनाए थे सबको ले लेंगे अपनी सिलाई पर। ये देखिए इस तरह से हम इनको उल्टा बुन लेंगे। देखिए ये एक लूप हमारा रह गया बुनने से, इसको भी अब हमें लेना होगा।
ध्यान रखना है कि हमें सारे लूज लूप उठाने हैं। ये देखिए इस तरह से। अब एक एक फंदा दो करके दो फंदे बुनेंगे। तीसरे फंदे के साथ फिर से सारे लूज लूप उठाएँगे सिलाई पर। और ये देखिए इसको सबको हमने उल्टा बुन लिया। अब चलिए इसी तरह से इस सिलाई को हम कंप्लीट करते हैं। ये देखिए पूरी सिलाई हमारी कंप्लीट हो गई। अब ये बारह सिलाइयों का हमारा डिज़ाइन इस तरह से देखिए कंप्लीट हो जाता है। देखिए कितना सुंदर ये लग रहा है। अभी हमने सिर्फ़ इसको एक ही बार बनाया है, एक बार ग्रीन कलर से, एक बार वाइट कलर से। बार बार हमें ऐसे ही रिपीट करना है, इन्हीं बारह सिलाइयों को हम बनाएँगे। तो देखिए डिज़ाइन हमारा आगे बढ़ता जाएगा। देखिए थोड़ा बड़ा होने पर ये इस तरह से दिखना शुरू हो जाएगा। ये देखिए, ये कितना सुंदर दिखाई दे रहा है। आप इसे ज़रूर ट्राई करें। कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा। Thank you.